हेलो बच्चों, लेके आ गए हैं हम आपके लिए चैप्टर थर्ड का पार्ट टू। आज हम डिस्कस करेंगे सिल्क Fibre के बारे में कि कैसे सिल्क हमें मिलती है और कैसे उससे क्या बनता है, फैब्रिक बनता है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। हम देखेंगे कि कैसे जो सिल्क है ये Animal Fibre के अंडर आती है। उससे पहले हम पार्ट वन में डिस्कस करके आए थे wool के बारे में। वहाँ पे एक टॉपिक मिस हो गया है, पहले मैं वो आपको बताने वाली हूँ, उसके बाद हम क्या करेंगे, सिल्क को डिस्कस करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। वहाँ पे एक टॉपिक था ऑक्यूपेशनल हैजार्ड, इसका क्या मीन है अभी हम ये देखेंगे। स्टूडेंट्स, आपको पता है कि जो वर्कर्स इंडस्ट्रीज़ में काम करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट इंडस्ट्री है, जैसे wool इंडस्ट्री है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, सीमेंट इंडस्ट्री है, ऐसे बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ चलती हैं, वहाँ पे बहुत सारे लोग काम करते हैं। क्यों? ये इंडस्ट्री उनको हेल्प करती है उनकी लाइफ को सर्वाइव कराने के लिए। तो स्टूडेंट्स, लेकिन इन इंडस्ट्रीज़ में काम करने वाले जो वर्कर्स होते हैं, इनके लिए कुछ रिस्क भी होते हैं, इनके लिए कुछ हेल्थ इश्यूज आ जाते हैं। तो उसी चीज़ को, उन्हीं रिस्क को क्या बोला जाता है, ऑक्यूपेशनल हैजार्ड्स। वहाँ पे काम करने वाले लोगों को क्या होता है, कुछ हेल्थ इश्यूज आ जाते हैं, कुछ हार्मफुल जो इफ़ेक्ट हैं इंडस्ट्रीज़ के, वो क्या होते हैं, ऑक्यूपेशनल हैजार्ड्स होते हैं। तो चलिए देखें कि wool इंडस्ट्री में जो सॉर्टर जॉब करते हैं, वहाँ पे हमने डिस्कस किया था पार्ट वन में कि सॉर्टर जॉब कौन सी जॉब है, जब Sorting आउट करते हैं ना wool को, वहाँ पे जो वर्कर्स होते हैं उन जो wool आती है शीप से वो थोड़ी कंटेमिनेटेड होती है, डस्टी होती है, गंदी होती है, कुछ बैक्टीरिया भी होते हैं उनके ऊपर, शीप्स के जो हेयर जो कट करके आते हैं उनके पास Sorting आउट करने के लिए, तो क्या होता है उनकी बॉडी के अंदर क्या है, एक बैक्टीरिया चला जाता है जिसका नाम क्या है, एंथ्रेक्स। ये बैक्टीरिया उन्हें ब्लड की एक डिजीज़ कर देता है जिसका क्या नाम है, सॉर्टर डिजीज़। कौन सी डिजीज़ है ये, सॉर्टर्स डिजीज़। इस डिजीज़ का नाम है ये। wool इंडस्ट्री में काम करने वाले जो वर्कर हैं, जिनकी जॉब सॉर्टर है, उनके लिए ये वाली डिजीज़ ज़्यादा कॉमन हो जाएगी, क्योंकि वही ज़्यादा कांटेक्ट में आते हैं कंटेमिनेटेड जो हेयर आते हैं शीप्स के। तो वहाँ पे उनकी बॉडी में कौन सा बैक्टीरिया चला जाता है, एंथ्रेक्स, और उनको कौन सी डिजीज़ होती है, ब्लड की डिजीज़ होती है। कई बार ये फेटल भी हो सकती है वर्कर के लिए ये बहुत ज़्यादा रिस्की हो सकता है, ये डेथ भी हो सकती है उनकी इस बैक्टीरिया से होने वाली जो डिजीज़ है। मींस ये एक सीरियस प्रॉब्लम है। तो ऐसे ही बहुत सारी जो और हमारे पास इंडस्ट्रीज़ हैं वहाँ पे भी ऐसे ही कुछ डिफरेंट टाइप की डिजीज़ेस उनसे जुड़ी हुई हैं। जैसे जैसे आप हायर क्लासेस में जाओगे वैसे वैसे आपको ये पता चलता जाएगा। लेकिन यहाँ पे हमने सिर्फ किसकी बात की है, वूल इंडस्ट्री की, क्योंकि हम वूल के बारे में ही पढ़ रहे थे। तो ये भी एक आपकी बुक में गिवन है, आपको पूछा जा सकता है पेपर में सॉर्टर डिजीज़ के बारे में। ब्लड की डिजीज़ है, डिफरेंट डिफरेंट सिम्टम्स होंगे, जैसे वॉमिटिंग होना, हेडेक होना, एब्डोमेन पेन, ऐसे बहुत सारी उनको क्या आ जाएंगे, डिफरेंट डिफरेंट सिम्टम आ जाएंगे इस डिजीज़ में। मीन्स ये एक सीरियस डिजीज़ है। क्लियर। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे जी सिल्क। हम देखेंगे कि कैसे सिल्क जो है ये पहुंची हमारे तक फैब्रिक की फॉर्म में। चलिए जी शुरू करते हैं टॉपिक सिल्क। सिल्क जो है ये एनिमल फाइबर है। क्या है? Animal Fibre है। और ये हमें मिलती कहाँ से है? ये हमें मिलती है Silkworm से। Silkworm जो है इसे क्या बोल सकते हैं हम, caterpillar भी बोला जाता है इसको। क्या बोलते हैं जी, caterpillar स्टूडेंट्स। तो caterpillar या Silkworm जो है ये क्या हमें देते हैं, ये देते हैं हमें सिल्क फाइबर। तो क्या करे किया जाएगा सिल्क फाइबर के लिए? तो सिल्क वॉर्म्स को रियर किया जाएगा, उनका टेक केयर किया जाएगा, उनको खाने के लिए जो उनका फेवरेट फूड है वो दिया जाएगा, उनको अच्छे से वेदर कंडीशंस में रखा जाएगा। मींस उनकी जब हम Rearing करेंगे, सिल्क वॉर्म से ही हमें मिलना है ना सिल्क फाइबर, तो आगे जाके हम देखेंगे कि सिल्क वॉर्म दिखता कैसे है हमें। क्लियर? तो आप देखें पूरी वीडियो। सिल्क वॉर्म से हमें क्या मिलता है? सिल्क फाइबर मिलता है स्टूडेंट्स। ये क्या करता है, स्पिन करेगा अपने अराउंड सिल्क फाइबर को, वो हम देखने वाले हैं नेक्स्ट जो अभी पार्ट आने वाला है। थोड़ा सा हम देखेंगे व्हाट इज Sericulture. जब Rearing करेंगे, जैसे एग्रीकल्चर होता है, एग्रीकल्चर में प्लांट्स को क्या किया जाता है, अच्छे से कल्टीवेट किया जाता है, वैसे ही ऐसे Sericulture होता है जहाँ पे हम क्या करेंगे, rearing of silkworm, rearing of silkworm को क्या किया जाएगा, रियर किया जाएगा, उनको अच्छे से संभाल के रखेंगे, उनको खाने के लिए फूड प्रोवाइड किया जाएगा, उनको अच्छे से वेदर कंडीशंस प्रोवाइड की जाएंगी तभी तो वो हमें क्या देंगे, सिल्क Fibre देंगे ना। Rearing of silkworm for obtaining silk fibre. Clear? जब हम Rearing करते हैं Silkworms को, किस क्यों करते हैं हम, क्योंकि हमने वहां से क्या लेनी है, सिल्क Fibre. तो इस चीज को क्या बोलेंगे, इस प्रोसेस को बोला जाएगा Sericulture. क्लियर? ये आपको याद होनी चाहिए डेफिनेशन। Sericulture जो है ये होती है जी Rearing of silkworms. चलिए अब हम देखें कि कैसे ये हमें सिल्क Fibre देंगे। तो स्टूडेंट्स लाइफ साइकिल देखेंगे हम Silkworm का, कैसे लाइफ साइकिल है पहले ये देखना है हमने, फिर आपको बहुत अच्छे से पता चल जाएगा कि वो हम सिल्क कैसे मिलती है हमें। तो हम यहाँ पे लिखने वाले हैं life cycle of silk moth लिखेंगे यहाँ पे, life cycle of silk moth. तो देखें ये हमारे पास silk moth होता है, जैसे बटरफ्लाई होती है ना वैसा ही दिखता है, लेकिन ये कलरलेस सा होगा। था ये है थोड़ा silk moth, ठीक है। एक मेल है, ऐसे ही फीमेल भी होगा, मेल होता है फीमेल होता है, ठीक है। Silk moth है, लेकिन जो सिल्क फीमेल है, silk moth की जो फीमेल है, एक मेल है। जो फीमेल है ये क्या करेगी, ये हम बात कर रहे हैं मलबरी silk moth की, जो मलबरी टी ट्री के ऊपर क्या करते हैं, अपने एग्स को हैच, अपने एग्स को ले करते हैं, सॉरी not hatch. तो जो फीमेल होगी वो क्या करेगी, वो क्या करेगी, वो लीव्स के ऊपर रह रहे हैं ट्री के ऊपर, तो वो अपने एग्स को ले करते हैं। छोटे छोटे से एग्स होते हैं इनके, हंड्रेड्स के नंबर में ये क्या करती है फीमेल, अपने एग्स को ले करती है। कुछ दिनों के बाद ये एग्स में से क्या निकलता है, Silkworm निकलेगा। मान लीजिए ये एग था, इसमें से क्या निकला, इसमें से क्या निकला, इसमें से निकला जी Silkworm निकला। क्लियर? ये है जी Silkworm, जैसे आपने देखा भी होगा। चलें, ये आ गया जी Silkworm बाहर आ गया है। इसी को बोलते हैं caterpillar. ये Silkworm है, यही caterpillar का नेम भी इसे हम देते हैं, या फिर इसको हम Silkworm भी बोलेंगे।
और ये कौन सी स्टेज है? ये है जी लार्वा स्टेज। इसी caterpillar को बोला जाता है लार्वा। ये लार्वा स्टेज होती है जी। Caterpillar, ये एग्स हैं पहले, एग्स में से क्या निकला? Caterpillar बाहर निकला, जो Silkworm हम इसे बोलेंगे, ये लार्वा है। अब ये जो लार्वा है ना, ये बहुत ज़्यादा क्या करेगा, डे नाइट करता है, लीव्स को खाएगा, मलबरी लीव्स को बहुत इसको पसंद है, तो फटाफट से जिनको खाता रहेगा खाता रहेगा, तो जितना खाएगा उतना जल्दी ग्रो भी करेगा। तो ये बहुत जल्दी क्या कर जाते हैं, ग्रो कर जाते हैं, बड़े हो जाते हैं, ठीक है। तो उसके बाद ये क्या करते हैं, फिर ये चले जाते हैं नेक्स्ट स्टेज में, जिसे हम बोलते हैं प्यूपा स्टेज। लेकिन इस स्टेज में जाने से, ये जो प्यूपा स्टेज है ना, इसे हम बोलते हैं मोशनलेस स्टेज। मोशनलेस स्टेज बोलेंगे इसे, मोशनलेस स्टेज और रेस्टिंग स्टेज का भी इसे हम नाम देते हैं। बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट। मीन्स अब उन्होंने खा लिया है, पी लिया, वो वो सोचते हैं थोड़ी रेस्ट की जाए, क्लियर। तो वो लेकिन रेस्ट करने के लिए क्या चाहिए हमें, थोड़ा अच्छा सा सॉफ्ट सा एक ब्लैंकेट चाहिए होता है। अगर आपने भी सोना होता है तो हम भी, हमें भी दिल करता है ना कोई चादर लेके सो जाए या कोई ब्लैंकेट लेके सो जाए। सेम वे ऐसे ही caterpillar का भी मन करता है कि जब मैंने रेस्टिंग स्टेज में जाना है, अभी भाई मैंने अब रेस्ट करने जाना है, तो मेरे अराउंड भी क्या होना चाहिए, एक सॉफ्ट सा अच्छा सा कवर होना चाहिए। तो वो क्या करेगा, कहाँ से लेके आएगा, उसे थोड़ी कोई देने वाला है ब्लैंकेट, तो वो खुद ही अपने लिए एक ब्लैंकेट बनाएगा। तो वो अपने अराउंड अपने मुंह से क्या छोड़ते हैं, कुछ लिक्विड सा निकालेंगे, वो लिक्विड जैसे ही बाहर आता है एयर में, वो एक क्या बन जाता है, एक धागा सा बन जाता है, एक फाइबर सा बन जाता है। तो ये अपने अराउंड ऐसे पूरा बंद कर लेते हैं अपने आप को। इसके अंदर मान लीजिए ये caterpillar था, उसने अपने अराउंड क्या किया, अपने आप को अपने मुंह से ऐसे निकाला निकाला पूरा धागा, तो अपने अराउंड क्या है, ये क्या कर लिया, एक कवर कर लिया, जिसको हम किसका नाम देते हैं, पूरा छुप जाएगा, आपको नहीं दिखेगा वो उसके अंदर। वो caterpillar ने पहले पूरा बनाया कवर, जिसे हम बोलते हैं Cocoon. तो ये Cocoon जो है बेसिकली यहीं से हमें मिलती है सिल्क फाइबर। अपने अराउंड वो सिल्क फाइबर को ही क्या करता है, स्पिन करके एक कवर बना लेता है। ऐसे अपने मुंह से धागा निकालेगा, उसको ऐसे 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 पूरा अपने अराउंड, क्योंकि वो अंदर घूम घूम के पूरा इधर उधर पूरा अपने आप को बंद कर लेंगे। फिर उसके बाद वो कौन से स्टेज में चल, जैसे उसका पूरा Cocoon बन गया, फिर वो कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, प्यूपा में। फिर वो जब उसका पूरा बन गया Cocoon, अब उसको लगता है कि अब मैं आराम आराम से सो सकता हूँ, तो वो कौन सी स्टेज में चला जाएगा स्टूडेंट्स, वो बन जाएगा प्यूपा स्टेज में। उसकी थोड़ी सी स्ट्रक्चर चेंज हो जाएगी, ऐसा कुछ दिखेगा आपको। यहाँ पे मैं दोबारा से बनाती हूँ, ऐसा कुछ दिखेगा आपको।
ऐसा थोड़ा सा कलर भी चेंज हो जाएगा इसका, ब्राउन सा कलर होता है। क्लियर? तो ऐसा वो बन जाएगा। देखिए ये और ये कितना डिफरेंट लग रहा है, आपको बिल्कुल भी नहीं पता चलेगा कि ये वाला वहाँ से बना है। तो अंदर आराम से वो पड़ा रहता है, रेस्ट करता है, ठीक है। फिर वहाँ ही उसके अंदर कुछ चेंजेस होती हैं, उनकी बॉडी के अंदर चेंजेस होने होती रहती है अपने आप। जब वो उसके अंदर बंद है तो वो फिर क्या बन जाता है, उसकी जो बॉडी की चेंजेस होने के बाद वो मॉथ में कन्वर्ट हो जाता है। मेल भी बन सकता है, फीमेल भी बन सकता है। क्लियर? तो फिर क्या होगा, फिर वो Cocoon को तोड़ के जब बन जाएगा मॉथ, ये मॉथ है ना, इसको हम बोलते हैं silk moth. ये दोनों ही क्या हैं, silk moth हैं। मॉथ और वॉर्म डिफरेंट है, ये मॉथ हैं दोनों जिनके विंग्स भी हैं। ये है वॉर्म जिसके विंग्स नहीं है। क्लियर? तो ये प्यूपा के अंदर कुछ मेटामॉर्फोसिस चेंजेस आती हैं, उनकी बॉडी के अंदर कुछ चेंजेस आती हैं, तो वो किसके अंदर कन्वर्ट हो जाता है, silk moth में। तो वो वहाँ से Cocoon को तोड़ेंगे silk moth और उड़ जाएंगे। क्लियर? तो ये तो था life cycle of silk moth. तो अब हम देखेंगे कि कैसे Cocoon से हमें मिली सिल्क। तो स्टूडेंट्स जब ये Cocoon होते हैं तो ये कलेक्ट किए जाते हैं, तो कैसे करेंगे, Sericulture में क्या होता है अब हम देखें। ये जो हमने अभी देखा ये तो नेचुरल नेचर में करते हैं वो, ऐसा सारा कुछ नेचर में वो ऐसे उनकी स्टेजेस हैं। ऐसे सेम वे क्या किया जाएगा, जब ये वाले silk moth एग दे देंगे तो एग्स को क्या किया जाएगा, बहुत केयरफुली मलबरी ट्री से कलेक्ट कर लेंगे, किसी पेपर के ऊपर या किसी स्ट्रिप ऑफ क्लोथ के ऊपर, पीस ऑफ क्लोथ के ऊपर या पेपर के ऊपर वो एग्स को ले लेंगे और फिर वो एग्स को क्या कर देंगे, बेच देंगे। किनको, जो लोग Sericulture करते हैं, फार्मर्स को दे देंगे एग्स को। तो वो फार्मर क्या करेंगे, वो फार्मर उन एग्स को रख लेंगे एक हाइजीनिक कंडीशन में, साफ सुथरे से किसी रूम के अंदर जहाँ पे उन्होंने अच्छे से उनको रखना है, वार्म टेम्परेचर में, ह्यूमिडिटी और जो टेम्परेचर है थोड़ा सा फिक्स करना पड़ेगा इन एग्स के लिए। लेकिन जब फिर वो कैसे लार्वा, कैसे वो इनको caterpillar में कन्वर्ट करवाएंगे, देखें जब ट्रीज़ के ऊपर फ्रेश मलबरी लीव्स लगते हैं वो स्टोर करके रख लेंगे एग्स को। जब देखेंगे कि अब वेदर में बहुत सारे मलबरी ट्रीज़ में बहुत सारे लीफ लगे हुए हैं तो वो उसी टाइम पे क्या कर लेंगे, इन एग को हैच कर देंगे। हैच करने के बाद मीन्स इन एग में से क्या निकाल लेंगे, caterpillar. कैसे करेंगे, वो उनको एक अच्छा सा टेम्परेचर देंगे, ह्यूमिडिटी देंगे। जैसे ही उनको ये प्रोवाइड किया जाएगा टेम्परेचर वगैरह तो वो क्या, क्या बन जाएंगे, caterpillar बन जाएंगे। इन caterpillar को फिर क्या करेंगे, एक बैम्बू की ट्रेज होंगी, बैम्बू ट्रेज के अंदर उनको रख लेंगे। क्लियर? बैम्बू ट्रेज के अंदर इन caterpillar को रख लेंगे, ऐसे ट्रेज बनाई होंगी, कुछ बॉक्स बनाए होंगे, उनके अंदर उनको छोड़ देंगे caterpillar को। तो फिर caterpillar और उसके अंदर बहुत सारे मलबरी लीव्स देंगे उनको खाने के लिए। क्लियर? तो ऐसे ही उनको मलबरी लीव्स दे देंगे। अगर वो उनको ट्रीज पे रखेंगे फिर तो मॉथ बन के वो उड़ जाएंगे ना, तो उनको ट्रेज के अंदर ही सारा प्रोवाइड कर देंगे खाना खुना, क्योंकि रख रहे हैं वो, कल्चर कर रहे हैं। तो यहाँ इसके अंदर इन caterpillar को रख देंगे। मान लीजिए छोटे छोटे से caterpillar हैं, तो ये caterpillar खाएंगे, यहीं उनको मलबरी लीव्स दिए जाएंगे खाने के लिए, वो खाते रहते हैं डे नाइट डे नाइट, और बड़े हो जाएंगे। बड़े होने के बाद फिर वो सोचेंगे कि अब हमने रेस्ट करनी, Cocoon बनाना शुरू कर देंगे अपने राउंड। वैसे ही silk Fibre को क्या करेंगे, स्पिन करेंगे। Silk अपने मुंह से जो वो निकालते हैं वो प्रोटीन होती है बेसिकली, जो एयर के एक्सपोजर से क्या हो जाती है, हार्ड हो जाती है प्रोटीन, आपने याद रखना है स्टूडेंट्स। तो चले Cocoon बन गए, इस ट्रे के अंदर वो कुछ ट्विग्स भी रख सकते हैं, कुछ ब्रांचेस भी उनको प्रोवाइड कर सकते हैं ट्रीज़ की, ताकि Cocoon उनसे चिपक जाए, अटैच हो जाए। तो ऐसे ही वो अपना Cocoon अंदर रख लेंगे। Cocoon को फिर जैसे ही उनमें से मॉथ उड़ जाएगा, वो Cocoon वहाँ रुक जाएंगे, बच जाएंगे, तो वो Cocoon को क्या कर लेंगे, कलेक्ट कर लेंगे। और उनको फिर क्या किया जाएगा, फिर उनको धूप में सुखाया जाएगा, कोकून्स को बॉयल किया जाएगा अच्छे से। सारे कोकून्स को बॉयल करने के बाद फिर क्या करेंगे, वहाँ से उनका जो silk Fibre का Cocoon बना है ना, वहाँ से वो धागा हम क्या करेंगे, निकालेंगे। तो इस प्रोसेस को बोला जाता है, जब हम क्या करेंगे, थ्रेड को टेकिंग आउट करेंगे Cocoon से, अनबाइंड करेंगे उस थ्रेड को, तो वो होता है reeling. Reeling, reeling of silk fibre क्या होता है, means taking out, taking out the thread, taking out the thread from cocoon to use silk as fi-, to use silk fiber.
ठीक है ना। तो क्या करेंगे, अनबाइंड करेंगे। मीन्स अभी मैं आपको दिखाती हूँ कैसे किया जाएगा, वेट करिए एक मिनट। मान लीजिए ऐसे एक Cocoon है उनके पास, तो ऐसे वहाँ से एक फाइबर को निकालेंगे। जैसे मैंने यहाँ इसमें से एक धागा निकाल रहे हैं तो ये Reeling है, ठीक है। ऐसे Cocoon में से धागा निकलेगा, ये Reeling हो गई है। तो इस धागे को फिर क्या करेंगे, जो वो फाइबर निकाल रहे हैं इसको स्पिन किया जाएगा, एक yarn बनाया जाएगा। उस yarn को फिर कहाँ पे यूज़ करेंगे, फैब्रिक बनाने के लिए। क्लियर। Silk Fibre से फिर क्या बनाएंगे, yarn बनेगा, silk का धागा बनाएंगे और उस yarn को यूज़ करेंगे क्या बनाने के लिए, फैब्रिक। तो स्टूडेंट्स हमारे पास डिफरेंट टाइप की silk होती है। क्यों? क्योंकि जो silk moth होते हैं वो भी डिफरेंट वैरायटी के होते हैं। जैसे हम शीप के अंदर पढ़ के आए हैं, ऐसे ही हर एक एनिमल की हर एक की डिफरेंट ब्रीड है। जैसे हम डॉग्स की ब्रीड भी देखते हैं, कितने टाइप के डॉग हैं हमारे पास, वैसे ही हमारे पास silk की भी डिफरेंट क्या होंगी, वैरायटी होंगी। उन वैरायटी से ही डिफरेंट टाइप की silk moth जो वैरायटी है उनके बेसिस पे ही हमारे पास डिफरेंट टाइप के वो Cocoon बनाएंगे, क्योंकि अगर मॉथ अलग है तो उनके Cocoon का भी थोड़ा डिफरेंस होगा। तो उसी बेसिस पे हमारे पास कुछ जो silk Fibre हैं वो शाइनी होंगी, कुछ थोड़ी रफ होंगी, कुछ डल होंगी, कुछ सॉफ्ट होंगी। वो डिपेंड करता है कि कैसा हमारे पास silk moth है, ठीक है। उसी बेसिस पे कौन-कौन सी silk है, टसार silk है स्टूडेंट्स, ठीक है। कोई डिफरेंट काइंड का जो silk moth होगा उसी के बेसिस पे क्या है, टसार silk है, ऐसे एक मूंगा silk है। तो ये आपकी बुक में नेम गिवन है, तो वो आपसे पूछा जा सकता है कि write down the name of different type of the silk. ऐसे ही कोसा silk है, एंड जो मोस्टली कॉमन है वो है मलबरी silk, जो हम यूज़ करते हैं मोस्टली। ये सॉफ्ट भी होती है। जो मलबरी silk है ये बहुत ज़्यादा क्या होती है स्टूडेंट्स, सॉफ्ट है और लस्ट्रस होती है, मीन्स शाइनी है और इलास्टिक है। इलास्टिक मीन्स इसको खींचेंगे, जैसे इलास्टिक को हम खींचते हैं तो टूटेगी नहीं। तो ये भी माना जाता है कि जो silk Fibre होता है ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। जैसे स्टील का फाइबर स्ट्रॉन्ग होता है उतना ही जो silk Fibre है ये क्या होता है, स्ट्रॉन्ग होता है स्टूडेंट्स। तो ये थे हमारे पास Silk के कुछ ये थे हमारे पास, silk की कुछ डिफरेंट टाइप की वैरायटीज़। आप देख सकते हो कितनी, अ, यहाँ पे नेम्स बिल्कुल इजी नेम है, आप इनको अच्छे से याद कर सकते हो। तो स्टूडेंट ये था आपका चैप्टर Fibre to Fabric. अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आया है इस चैप्टर में से तो आप हमें पूछ सकते हैं। आपको अगर इस चैप्टर की पीडीएफ चाहिए then you can send us your email ID. Thank you so much.